Hello बच्चों, नमस्कार, good afternoon, welcome to Doubtnut. स्वागत है आप सभी का Doubtnut पर। क्या हाल चाल है, कैसे हैं? फाइनली NEET 2023 के एग्ज़ाम के बाद में ये पहला लाइव सेशन है। अब NEET 2024 की तैयारी करनी है। NEET 2023 में आप लोग पेपर देकर आए हैं। पेपर देकर आने के बाद में जिन जिन बच्चों के 500 से नीचे मार्क्स हैं, ये तो कंफर्म है कि एमबीबीएस तो नहीं मिलने वाला है, ठीक है। और जो चीज़ है सो है, ठीक है, उस पर कोई वो नहीं डाल सकते, पर्दा नहीं डाल सकते हैं। अब बात आ रही है सर NEET 2024 की तैयारी करें तो कब से करें? कोई मुहूर्त नहीं निकालना है आपने। 2024 की तैयारी करनी है, आज से स्टार्ट करिए, बिल्कुल आज से ही लग जाइए। कोई अलग से मुहूर्त नहीं निकालना है कि मैं बाद में तैयारी करूंगा, मैं एक महीने बाद स्टार्ट करूंगा, मैं दो महीने बाद स्टार्ट करूंगा, मैं थोड़ा रिलैक्स हो जाता हूं। नहीं दोस्त, पढ़ने वाले 2024 की तैयारी करने वाले स्टार्ट हो चुके हैं, धनाधन पढ़ना स्टार्ट हो चुके हैं। क्यों? क्योंकि देखिए 2023 में जिनके 500 से कम या 550 से कम मार्क्स आ रहे हैं, है ना, उनको पता है कि उन्होंने वो जो ताजा ताजा जो चीज पढ़ी है, जो वो एग्जाम में पढ़कर गए हैं, वो उसको वापस से वापस से रिकॉल कर रहे हैं। और जब वो उसी चीज को वापस से रिकॉल करेंगे तो उनके कंसेप्ट्स और स्ट्रांग होते जाएंगे। वो देखेंगे कहां गलतियां करी हैं। वो जब नीट के उस एग्जाम के पेपर को वापस से दोहराएंगे तो उनको पता लगेगा, ओ शिट, मैंने यहां पर गलती करी थी, ओहो मैंने यहां गलती कर दी, अरे ये तो बहुत सिंपल था, ये तो सिली मिस्टेक मैंने कर दी थी। सो, आपका कर्तव्य ये है कि अगर आप 2024 का एग्जाम देने वाले हैं तो आप अभी से ही तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। आज हम बात करेंगे कि किस तरीके से बायो में 320 प्लस स्कोर किया जा सकता है, है ना। 360 का पेपर है, 320 प्लस कैसे लाए जा सकते हैं, ये हम बात करेंगे। और सर क्या आप लाइव हैं? जी जनाब, मैं लाइव हूं और मैं आपसे बात भी करूंगा कि कैसा रहा आपका पेपर, क्या रही आपकी कंडीशंस, क्या थी, क्या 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 हुआ, किस वजह से नेगेटिव मार्किंग हो गई, क्या हुआ ऐसा, है ना। तो वो हम सारी खुलकर बात करेंगे आपसे, ठीक है। एक, एक तरीके से ये बोल दूंगा कि आपको अगर कोई सवाल है मेरे से तो वो भी आप पूछ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि इस बार NEET 2023 में, हालांकि ये मैंने पहले भी बता दिया था, NEET 2023 में इस बार कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आए थे, ये बहुत जरूरी है और इसको ध्यान में रखिए। इस बार अगर मैं चैप्टर वाइज अगर मैं बात करूं तो ये जो चैप्टर जो थे इनसे आए थे इतने इतने क्वेश्चन। कोशिका जीवन की इकाई से दो, कोशिका चक्र से पांच, जीवों में जनन जो वैसे ही। अच्छा एक और चीज, कई बच्चे बार बार ये भी कमेंट कर रहे हैं, मैसेज भी कर रहे हैं, सर एनसीईआरटी जो चेंज हो गई है, हाँ हो गई है। टोटल छह चैप्टर हटा दिए गए हैं अड़तीस चैप्टर में से। इलेवंथ के तीन चैप्टर हटा दिए गए हैं, ट्वेल्थ के तीन चैप्टर हटा दिए गए हैं। कौन से इलेवंथ के तीन चैप्टर हटाए हैं? पौधों में परिवहन, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स, खनिज पोषण, मिनरल न्यूट्रिशन, और पाचन और अवशोषण, डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन, ये इलेवंथ के तीन चैप्टर।
ट्वेल्थ के तीन चैप्टर कौन कौन से हटा दिए गए हैं? जीवों में जनन और strategies in enhancement in food production, खाद्य उत्पादन में वृद्धि की कार्यनीति और पर्यावरण के मुद्दे, एनवायरमेंटल इश्यूज, ये तीन चैप्टर ट्वेल्थ के हटा दिए गए हैं। तो टोटल अड़तीस चैप्टर में से छह चैप्टर जो है हट गए हैं। अब बात आ रही है, कई बच्चे ये पूछ रहे हैं सर जो 2024 का जो एग्जाम होने वाला है उस एग्जाम में क्या हमें 38 के 38 चैप्टर पढ़ने हैं या 32 चैप्टर पढ़ने हैं? तो देखिए मैं फिर बोल देता हूं, फिर क्लैरिफाई कर देता हूं कि ये जो पैटर्न जो हुआ है इलेवेंथ में तीन चैप्टर हटाने का, ट्वेल्थ में तीन चैप्टर हटाने का, ये आपके सीबीएसई जो रिलीज करती है एनसीईआरटी है ना, उसने रिलीज करा है। अभी एनटीए की तरफ से कोई घोषणा नहीं हुई है कि भैया आपके इतने चैप्टर आएंगे, लेकिन ये मान के चलिए कि हमें ये बत्तीस चैप्टर जो है इन पर तो कमांड होनी चाहिए। बाकी जो छह चैप्टर होंगे उनका हम क्या करने वाले हैं, किस तरीके से पढ़ने वाले हैं, पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे, उसके बारे में अभी इस वक्त सोचना बेबुनियाद रहेगा। ठीक है, जो बुनियादी चीज है वो ये कि उन छह चैप्टर को छोड़कर जो बत्तीस चैप्टर है जिनसे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस आए हैं, आए हैं ना, अब आप देख सकते हैं जैसे आपकी जेनेटिक्स, ओए होए होए होए, जेनेटिक्स से अभी अगर आप देखेंगे, जैसे एक बार पुष्पीय देखो, पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन से दो, मानव जनन से तीन, मानव स्वास्थ्य तीन, जैव अणु चार, वंशागति और विविधता के सिद्धांत पांच है, वंशागति का आणविक आधार नौ, जेनेटिक्स से भाई साहब चौदह क्वेश्चंस आए हैं। मतलब ये चीज समझने की कोशिश करिए कि पैटर्न किस तरीके से मूव कर रहा है। आपसे क्वेश्चंस जो पूछे जा रहे हैं अब नीट के एग्जाम में, वो ज्यादातर बायोलॉजी की अगर बात करें, देखिए फिजिक्स पिछले दो, दो सालों से इजी आ रही है, ये आप जानते हैं, जिन भी बच्चों ने एग्जाम दिया उनको पता होगा। फिजिक्स इतना कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं आ रही है। वहीं अगर मैं 2016, 2017, 2018 की अगर मैं बात करूं तो उस टाइम फिजिक्स आती थी बहुत कॉम्प्लिकेटेड, आईआईटी लेवल की आती थी। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, जो फिजिक्स वाले टीचर्स है वो बता रहे हैं, ठीक है। फिजिक्स उस टाइम कॉम्प्लिकेटेड आती थी, लेकिन अभी आ रही है सिंपल। बायो जो है थोड़ी सी लेंदी होती जा रही है, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस आ रहे हैं और वो क्वेश्चंस आ रहे हैं जो रिसर्च ओरिएंटेड है। सीधे सीधे क्वेश्चन नहीं पूछ लेगा, थोड़ा सा रिसर्च टाइप के जो क्वेश्चंस जो होते हैं ना, इस लेवल के क्वेश्चन, जैसे कथन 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 कारण कथन कारण, कितने सारे आए थे इस बार, है ना। सो थोड़ा सा बायोलॉजिकल रिलेटेड अगर मैं बात करूं कि अगर आप पेपर देने वाले हैं तो अपने माइंड को इस तरीके से प्रिपेयर करना पड़ेगा आपको कि एक रिसर्चर की तरह सोचकर, एक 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 ऐसे शोधकर्ता की तरह सोचकर आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी, ठीक है। सीधा रट्टू तोता नहीं बनना पड़ेगा कि एनसीईआरटी उठा ली सर, एनसीईआरटी से पेपर आता है। ये सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड है, सारे के सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड थे। मैंने कहा था शायद एक क्वेश्चन था राइबोसोम वाला, वो भी एनसीईआरटी बेस्ड था। यानी सारे के सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड है। फिर जब सारे के सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड है, फिर गलती कहां हो गई? और पते की बात और यह भी बता दूं कि मैंने जो लास्ट में सीरीज चलाई थी उसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आया, फिर गलती कहां हो गई?
परसों एक बच्ची का कॉल आया, सर हमने ना हमारे 600 620 मार्क्स बन रहे थे, हमने ब्लेंडर मिस्टेक क्या कर दी, हमने बायो के जो ओएमआर थी उसमें केमिस्ट्री के भर दिए, केमिस्ट्री की बायो में भर दिए, ये सिली मिस्टेक। सर हम फिजिक्स, हम बायो में बहुत ज्यादा टाइम लगा दिया या फिजिक्स और केमिस्ट्री में ज्यादा टाइम लगा दिया। तो टाइम मैनेजमेंट जो है ना, ये सीखना पड़ेगा आपको। और ये सिखाने की भरपूर कोशिश करी थी आपको NEET 2023 के एग्जाम में भी कि भाई साहब आपको एक ओएमआर की शीट दी थी कि इसकी प्रिंट आउट निकालो, इसकी प्रैक्टिस करो, जितना ओएमआर पे फिल आउट करेंगे आप उतनी प्रैक्टिस होएगी। आपको वो टाइमर क्यों लेकर आता था मैं यहां पर, 30 सेकंड के अंदर अंदर आंसर करना है, किस लिए लेकर आता था? ताकि वो आपके एक बिहेवियर बन जाए कि 30 सेकंड के अंदर अंदर आपने आंसर को करना ही करना है। तो यही तो होती है टाइम मैनेजमेंट, और कोई अलग से कोई नुस्खा थोड़ा ना हो जाता है टाइम मैनेजमेंट का कि आपको टाइम को मैनेज करना पड़ेगा, आपको चीजों को सही करना पड़ेगा, आपने जो गलतियां करी है उनको नहीं दोहराना है। यही तो चीज सीखनी है। एक टॉपर में और एक नॉन टॉपर में यही तो फर्क होएगा। एक जिसका सिलेक्शन हो रहा है, जिसका सिलेक्शन नहीं हो रहा है, डिफरेंस क्या है? टीचर भी वही पढ़ाने वाला, नोट्स भी वही हैं। आजकल तो इतनी ज्यादा सुख सुविधाएं हैं, आप जितने भी टॉपर्स हैं उनके नोट्स ले सकते हैं, हैं? इतनी सारी सुविधाएं हैं, फिर सिलेक्शन क्यों नहीं होता? क्योंकि ये जो है ना, ये, ये डिफरेंट लेवल का है हर किसी बच्चे का, और ये एक ऐसा मजदूर है जिसको और घिसना पड़ेगा और घिसना पड़ेगा और घिसना पड़ेगा। जितना ज्यादा घिसोगे उतनी ज्यादा ये बेहतर होता जाएगा। डन, समझ रहे हैं इस बात को? चलिए, सो ये जो चैप्टर थे इनसे इतने इतने क्वेश्चंस आए हैं। ये आपके पास अगर NEET 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये सारे के सारे चैप्टर्स में से कितने कितने क्वेश्चंस आए ये लिस्ट आपके पास होनी चाहिए। वहीं अगर मैं बात करूं पेपर डिस्ट्रीब्यूशन की, ये मैंने आपको पहले भी बताया था, 47% क्लास 12 से है, क्लास 11 से 53% है। इस बार थोड़ा सा फ्लक्चुएशन था, तीन क्वेश्चन एक्स्ट्रा थे 11th class से, थोड़ा सा तीन क्वेश्चन कम थे 12th class से, ठीक है। और लेवल जो था क्वेश्चंस का वो इजी, मीडियम, इनको ओवरऑल मैं बोलूंगा क्या, इजी ही बोलूंगा। डिफिकल्टी लेवल सिर्फ 11 क्वेश्चंस का ही था, सिर्फ 11 क्वेश्चंस का ही डिफिकल्टी लेवल था। इतने क्वेश्चंस आप आराम से कर सकते थे, आराम से कर सकते थे, 90 क्वेश्चंस आप आराम से कर सकते थे, है ना। बस चीज किस चीज की जरूरत थी, ओनली एंड ओनली किस चीज की, टाइम मैनेजमेंट की। ये जो टाइम का जो मैनेजमेंट था ना, इस टाइम को मैनेज करना था आपने और कुछ नहीं करना था। गलती सारी की सारी जो दोहराई गई है बच्चों के द्वारा वो सिर्फ और सिर्फ टाइम को मैनेज नहीं कर पाए थे। और मैं आपको एक और पते की बात बता दूं, 2023 का एग्जाम जो था वो गोल्डन चांस था आपके लिए, गोल्डन। अब मैं भी नहीं कह सकता कि 2024 का टफ आएगा, इजी आएगा, कैसा आएगा कैसा नहीं आएगा। पैटर्न जो है आप समझ रहे हैं 2022 का 2023 का ऑलमोस्ट सिमिलर था, ऑलमोस्ट।
आशा यही रहेगी कि 2024 का भी ऐसा ही रहे, बिल्कुल ऐसा ही रहे, है ना, यही रहे। फिजिक्स जैसी थी वैसी रहे, केमिस्ट्री थोड़ी सी आप लोगों ने बोला कॉम्प्लिकेटेड है, चलिए मान लेते हैं। फिज बायो इजी थी, मतलब ऐसा कोई बहुत बड़ा लेंदी नहीं था जैसे 2022 में था, एकदम सडन चेंज आया था। तो आशा करते हैं 2024 का भी ऐसा ही पेपर रहे। बस चीज जो जरूरी है कि कैसे 320 प्लस मार्क्स हम ला सकते हैं बायो में, तो सबसे पहला है आपको डिटेल्ड लेक्चर्स देखने पड़ेंगे। लेक्चर्स जो होने चाहिए आपके कैसे होने चाहिए, डिटेल्ड में होने चाहिए, आपके एक एक कंसेप्ट जो है वो क्लियर होने चाहिए, पहली चीज। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है, लेक्चर पढ़ने के बाद में, देखने के बाद में उनके क्वेश्चंस की, उनके क्वेश्चंस की क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है, प्लस PYQ करने हैं। जितने भी क्वेश्चंस हैं उनकी प्रैक्टिस करनी है, उनके PYQ करने हैं। और ये करने के बाद में बहुत जरूरी है कि आज आपने कुछ पढ़ा, आपने उनके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर ली, आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लिया, आपको पता लग गया कि हाँ भैया इस चैप्टर से किस लेवल के क्वेश्चंस आए हैं, कैसे क्वेश्चंस आए हैं, है ना। ओवर कॉन्फिडेंस में आ जाते बच्चे, ओए होए होए होए, अरे बड़ा सिंपल सा था, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन आया है, अगर इतना ही सिंपल था तो क्यों नहीं हुआ सिलेक्शन? फिर सोचने वाली बात, अगर सारी चीजें इतनी सिंपल थी तो सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ? कहीं ना कहीं गड़बड़ी है ना, तो उसको सुधारना पड़ेगा। कैसे? रिवीजन करके, रिवीजन करके। ये जो, ये जो बैकलॉग, ये जो बैकलॉग की जो समस्या आप सभी के अंदर आई पड़ी है, सर हमारा बैकलॉग हो गया, हमारा बैकलॉग हो गया, वो कैसे सुधरेगा? वो सिर्फ और सिर्फ चीजों को रिवाइज करके सुधरेगा। और बच्चे क्या करते हैं, रिवीजन केवल किसका कर लेते हैं, लेक्चर्स का कर लेते हैं। जो क्वेश्चंस आपने प्रैक्टिस किए उनको एक बार वापस दोहराते ही नहीं है। लास्ट में चाहिए 10,000 क्वेश्चंस, भाई ये स्टार्टिंग में क्यों नहीं कर लेते हो? मैंने लास्ट के 27 दिनों में इतने सारे क्वेश्चंस कराए, क्या ये स्टार्टिंग के 27 दिनों में या बीच के दिनों में ये क्यों नहीं करते हम, क्यों? तो ये, ये जो पैटर्न है ना आपका, क्या रिवीजन का, ये आप सिर्फ लेक्चर्स का रिवीजन करते हो, आप थ्योरी का रिवीजन करते हो, क्वेश्चंस एक बार करने के बाद में उसको पुनः दोहराते ही नहीं हो। क्यों? ये सबसे बड़ी ब्लंडर मिस्टेक है। आपने क्वेश्चन किया, आपको आ गया, अच्छी बात है, ठीक है। आपने एक क्वेश्चन किया, आपको नहीं आया, आपने पीछे से आंसर देखा, अच्छा इसका ये थर्ड आंसर था, ओहो मैं तो यही सोच रहा था, चलो ठीक है, जय राम जी। अब उसी क्वेश्चन को अब मैं गारंटी ले रहा हूं, आप 4 महीने बाद देखिएगा आपसे नहीं होएगा। क्यों? क्योंकि आपने उस क्वेश्चन पर रिसर्च ही नहीं करी, आपने उस क्वेश्चन को समझने की कोशिश ही नहीं करी, आपने अपने दिमाग में बैठा लिया हाँ ये तो मैं सोच ही रहा था, ऐसा ही होएगा। सो बेटा ये तीन चीजें हैं जो आपने, सिर्फ ये तीन चीजें बायो में, और इसके अलावा कुछ नहीं है।
आपने लेक्चर डिटेल्ड में पढ़ने हैं। कुछ कुछ चीजें होती है जो एनसीईआरटी से बाहर की भी होती है, कुछ कुछ होती है जो एनसीईआरटी बेस्ड भी होती है, ठीक है। तो जब मैं पढ़ाऊंगा आपको तो मेजर कंटेंट 98% आपको एनसीईआरटी ही पढ़ाया जाएगा, 2 टू 3% आपको कुछ ऐसी चीजें होंगी जो एक्स्ट्रा बताई जाएंगी किसी कंसेप्ट को समझने के लिए। और यही पैटर्न जो है कोटा फॉलो करते हैं, ये आपको समझना पड़ेगा। और नहीं समझ में आती है बात तो आपका कोई दोस्त जो गया है कोटा में, वहां पर जिन भी ऑर्गेनाइजेशन में वो पढ़ रहा है उनसे पूछ लीजिएगा कि किस लेवल की पढ़ाई कराई जाती है। एक्स्ट्रा पढ़ाया जा रहा है ताकि उनका ब्रेन और ज्यादा डेवलप्ड हो, और ज्यादा डेवलप्ड हो। आउट ऑफ एनसीईआरटी क्वेश्चंस आते हैं उनके टेस्ट में, क्यों आते हैं? वो ज्यादा से ज्यादा पढ़ने की कोशिश करें। उनको थ्योरी में पढ़ाया जाता है दोस्त, एक्स्ट्रा पढ़ाया जा रहा है, जाता है, जाता रहेगा। आपको ये चीज समझनी पड़ेगी, ये चीज को आपको समझना पड़ेगा। कई टीचर्स बोलेंगे नहीं जी हम तो एनसीईआरटी पढ़ाएंगे, एनसीईआरटी से बाहर नहीं आता। बिल्कुल अच्छी बात है, एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन पढ़ाएंगे, बिल्कुल अच्छी बात है। एनसीईआरटी ग्रंथ है, ग्रंथ, एक छोटा सा ग्रंथ है, लेकिन अगर उसी ग्रंथ की अगर मैं बात करूं तो उस ग्रंथ के अलावा कई ऐसी मार्केट में इतनी बड़ी बड़ी बुक्स हैं, क्यों बनाई फिर, किस लिए बनाई? क्योंकि एनसीईआरटी में कुछ कुछ चीजें हैं ऐसी या मेजर कंटेंट ऐसा है जिसको एक बार पढ़ने से वो चीज समझ में नहीं आती, आप भूल जाते हैं। तो इतनी सारी डिटेल्ड में अगर टी-, चीजें पढ़ाई जा रही हैं तो कुछ ना कुछ लॉजिक होगा ना, तभी तो first rank, second rank, third rank, top 10 ranks क्यों निकलती हैं? सोचो इस चीज को, क्यों निकल रही हैं ये रैंक्स? क्योंकि वो पढ़ रहे हैं, डिटेल्ड में पढ़ रहे हैं, डिटेल्ड लेक्चर्स ले रहे हैं, कंसेप्ट्स यूज में ले रहे हैं, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं, घबरा नहीं रहे हैं। ठीक है, होता है बीच बीच में डीमोटिवेटेड फील होते हैं, लेकिन वापस से पढ़ने के बाद में अपने आप मोटिवेशन आ जाता है। और पढ़ने वालों को बार-बार छोटी-छोटी चीज के लिए मोटिवेशन की जरूरत नहीं होती है। जब उनके क्वेश्चन सही होने लग जाते हैं ना दोस्त, मोटिवेशन अपने आप आ जाता है। कोई यूट्यूब पर रील्स देखने से मोटिवेशन नहीं मिलता है, मोटिवेशन मिलता है फिजिक्स के सवाल करने से, केमिस्ट्री के सवाल करने से, बायो के सवाल करने से मोटिवेशन मिलता है। रील्स देखने से किसी को मोटिवेशन अगर मिल रहा है तो वो फेक मोटिवेशन है। क्वेश्चंस करने हैं, रिवीजन करना है, डिटेल्ड लेक्चर्स लेने हैं, ये चीजें करनी है। 320 क्या 360 में से 360 आ सकते हैं, ठीक है। और ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करो, ज्यादा से ज्यादा। इस बार मैंने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कराए थे और इस बार हम प्रतिज्ञा लेते हैं, जी हां, इस बार हम और तगड़ी प्रतिज्ञा लेते हैं कि इस बार 2024 में अगर 10,000 की बात करी थी तो इस बार और भयंकर जितने ज्यादा हो सकते हैं सवाल वो कराएंगे। आपको हिंदी के साथ साथ इंग्लिश के भी सवाल करा दूंगा यार, और छोड़ बस।
डन। अब आपका अगर कोई सवाल है, आपको कुछ भी मेरे से पूछना है, कुछ भी पूछना है, आपका कोई सवाल है तो बिंदास आप मेरे से पूछ सकते हो। बोलिए क्या पूछना चाहते हैं? मैंने बोला था लास्ट में मैं आपसे बात करूंगा, बताइए क्या पूछना चाहते हैं। हाँ जी बोलिए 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 बोलिए। सर लाइव हो? हाँ बेटा लाइव हूं। सर ट्वेल्थ कब स्टार्ट होएगा? जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। सर टाइम टेबल कैसे बनाना चाहिए? टाइम टेबल बेटा हर बच्चे का डिफरेंट डिफरेंट होता है। मैं आपको बोल दूं कि भाई सुबह ये कर, दोपहर को ये कर, शाम को ये कर, हर बच्चे का टाइम टेबल अलग है, हर बच्चे की कहानी अलग है, हर बच्चे के पेरेंट्स का व्यवसाय अलग है, है ना। तो हर बच्चे की कंडीशंस अलग है और अलग-अलग कंडीशंस के हिसाब से हर बच्चे का टाइम टेबल अलग होता है। और कोई आपको टाइम टेबल थोप रहा है तो भाई साहब उनसे बोल दीजिए हम अपना टाइम टेबल खुद बनाएंगे। टाइम टेबल खुद बनाया जाता है, किसी और का टाइम टेबल यूज में नहीं लिया जाता है। हाँ जी सर सिलेबस कट गया है। यस बेटा मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, छह चैप्टर जो हैं टोटल अड़तीस में से छह चैप्टर हट चुके हैं। कौन कौन से छह चैप्टर हट चुके हैं ये भी मैं आपको बता चुका हूं। सर सेल्फ स्टडी से हो जाएगा? डेफिनेटली हो जाएगा आयुषी। सर इंग्लिश में क्वेश्चंस कराओगे? जी बेटा इंग्लिश में भी क्वेश्चंस कराऊंगा, हिंदी में भी क्वेश्चंस कराऊंगा। मतलब देखो मैंने इस बार टारगेट जो ले रखा था, मैंने 2023 में मैंने आप लोगों से स्टार्टिंग में वादा किया था कि मैं जितना हो सकता है, जितना अपने आप को पुश करके जितना कुछ कर सकता हूं वो करूंगा। और मुझे लगता है कि हां जितना हो सकता था उतना मैंने किया। अब हर साल का एक नया बेंचमार्क तैयार करना पड़ता है, एक नया टारगेट लेना पड़ता है। तो इस साल का टारगेट यही होएगा कि डिटेल्ड में हर एक लेक्चर पढ़ाया जाए, रिवाइज कराया जाए। ये जो बैकलॉग वाला जो, ये जो बैकलॉग वाली जो समस्या है ना, मैंने 2023 में बहुत देखी, बहुत देखी बैकलॉग वाली समस्या। इस बैकलॉग वाली समस्या को दूर करने के लिए रिवाइज कराना पड़ेगा चीजों को। हम्म, ओके शिवम कुमार। हाँ जी सर बुक्स बता दीजिए पढ़ने के लिए। बेटा बायो में ना, बायो में हर कोई यही कहता है एनसीईआरटी, और मैं भी यही कहूंगा एनसीईआरटी, ठीक है। हर कोई यही कहता है एनसीईआरटी और मैं भी यही कहूंगा एनसीईआरटी। लेकिन जब एनसीईआरटी पढ़ो तो पढ़ने के साथ-साथ अपने नोट्स बनाना बहुत जरूरी है। नोट्स अगर तूने नहीं बनाए तेरा, तेरा सिलेक्शन हो ही नहीं सकता है। मैं इस चीज को लिखित में दे सकता हूं। अगर तुमने नोट्स नहीं बनाए और खुद के नहीं बनाए, किसी और, और के चोरी कर लिए हैं, चलो किसी और के लेने के बाद अगर खुद बनाओगे तो भी उसका कुछ फायदा होएगा। क्यों? अरे जब तक पेन नहीं चलाएगा कॉपी में तो कैसे दिमाग में जाएगा, जब तक इसको इस्तेमाल नहीं करेगा तो कैसे दिमाग में जाएगा। तो नोट्स लेने लो, मैं भी दूँगा, लेकिन उन नोट्स को देखने के बाद में खुद उसके एक बार रिवाइज करके एनसीईआरटी पढ़कर खुद के नोट्स बना, सेल्फ नोट्स बना, खुद के नोट्स बनाइए, ठीक है। और ये जो नोट्स मैं अब आपको देने वाला हूँ, मैंने आपको पहले ही वादा कर दिया था, बहुत जबरदस्त वाले डिजिटल नोट्स मैं आपको दूँगा, ठीक है। एक एक चीज कवर होएगी आपकी एनसीईआरटी की, एक एक क्वेश्चन कवर होएगा आपका एनसीईआरटी का, सारी की सारी चीजें कवर होएँगी आपकी एनसीईआरटी की, ठीक है। हाँ जी सर, मैंने 2023 के नोट्स बना रखे हैं, फिर भी मैं न्यू बनाऊँगा। वेल डन बेटा, बहुत ही बढ़िया। मॉर्निंग में क्लास होएगा? नहीं बेटा, मॉर्निंग में नहीं होएगा। सर पढ़ने का तरीका क्या होता है? पढ़ने का सिंपल सा तरीका होता है, और वो तरीका सिर्फ ये है, एक खाली रूम में बैठो, एक शांत जगह पर बैठो जहाँ पर कोई डिस्टर्ब करने वाला ना हो, ठीक है, पहली चीज। दूसरा, जब पढ़ो तो बार-बार दिमाग कभी यहाँ जाएगा, कभी वहाँ जाएगा, कभी इधर जाएगा, कभी उधर जाएगा, यानी कंसंट्रेशन लॉस होगा। और ये आपके साथ नहीं, ये बड़े-बड़े बच्चों के साथ में, बड़े-बड़े लोगों के साथ में, बड़े-बड़े महाविज्ञानियों के साथ में होता है कि जब हम चीज खोलकर पढ़ते हैं ना, तो हमारा ब्रेन जो है ना वो एक जगह पर कभी टिक नहीं पाता है, है ना। सो उसको टिकाने के लिए, कंसंट्रेट होने के लिए कुछ छोटी-छोटी ट्रिक्स एंड टिप्स होंगी, वो मैं जल्दी आपको बताऊँगा। जैसे सिंपल, आपका, आप पढ़ रहे हो, ये मेरे साथ भी हुआ, और आपको बता दूँ, मैं लास्ट में जब क्वेश्चंस बना रहा था तो एक बार क्या हुआ, मैं एक क्वेश्चन पर बस बैठा हूँ, एक क्वेश्चन, मैं उस क्वेश्चन को कम से कम पाँच मिनट तक देखे जा रहा हूँ, देखे जा रहा हूँ, देखे जा रहा हूँ, पाँच मिनट तक। क्यों? क्योंकि कभी कभी दिमाग चल रहा है, अरे मेरे बेटे का, कभी बेटी का, कभी ये, कभी वो, क्वेश्चन के सामने बैठा हूँ और उसको लगातार देखे जा रहा हूँ। आपके साथ भी होता होगा, बिल्कुल होता होगा। आप कॉपी खोलकर बैठे लेकिन ध्यान कहीं और है, कहीं और है, कहीं और जा रहा है, तो ये क्या है? कंसंट्रेशन लैक है, कंसंट्रेशन है ही नहीं। तो इसको सही करने के लिए एक सिंपल सी चीज है, अपनी सामने एक पेन रख ले, उस पेन की निब को देखता जा, एक मिनट तक इस पेन को देखता जा, अपने आप देख, ट्राई करके देख लेना यार, ट्राई करके देख लेना, तुम्हें फील हो जाएगा। इस पेन है, इस पेन की निब को देखता जाए एक मिनट तक, एक मिनट का टाइम वेस्ट होएगा, लेकिन उस एक मिनट के वेस्टेज के बाद में तेरा ध्यान पूरा का पूरा पढ़ाई में कंसंट्रेट हो जाएगा, है ना। तो जिनके साथ ऐसा होता है ट्राई कर कर देखिएगा भाई। सर मैंने तैयारी स्टार्ट कर दी है, वेल डन वीरेंद्र, बहुत बढ़िया। सर मेरे 600 कितने आ रहे हैं? 630 आ रहे हैं, बहुत ही बढ़िया। क्या नाम है भाई साहब आपका? हाँ सर फोन से पढ़ा नहीं जाता।
यार ये तो देखो, अब ऐसे तो कुछ नहीं होएगा भाई, ऐसा कुछ नहीं होता, फोन से नहीं पढ़ा जाता और इससे पढ़ा नहीं जाता। हाँ मैं मानता हूं कि कई बार लगातार पढ़ने से आंखें दर्द करने लग जाती है, लगातार पढ़ाई करने से आंखें दर्द करने लग जाती है। तो सिंपल सा फंडा है जो मैक्सिमम टॉपर अपनाते हैं, 50 मिनट स्टडी, 10 मिनट रेस्ट। इस फंडे को अपना लेना, 50 मिनट पढ़ाई कर, 10 मिनट रेस्ट कर, फिर 50 मिनट पढ़ाई कर, 10 मिनट रेस्ट कर। ये 50-10 का ये जो रेशो जो है ये मैक्सिमम बच्चे अपनाते हैं। कई 40-20 का करते हैं, 30-30 का तो बहुत ज्यादा हो जाएगा। 50-10 बेस्ट रेशो होता है किस चीज का, पढ़ाई का। अगर आप मोबाइल से पढ़ाई कर रहे हैं उसमें आप 50 मिनट पढ़ने के बाद में, फुल कंसंट्रेशन पढ़ने के बाद में फिर आप 10 मिनट का रेस्ट ले लेंगे तो आपकी आंखों में प्रॉब्लम नहीं होएगी, दर्द नहीं होएगा। ठीक है, टेक्नोलॉजी हमारे लिए अच्छी है, हमारे लिए बहुत कुछ है, टेक्नोलॉजी हमारे जीवन में बहुत कुछ सुधार भी ला रही है, लेकिन टेक्नोलॉजी के कुछ दुष्प्रभाव भी होते हैं, तो उसी को दूर करने के लिए ये इस पैटर्न को अपना कर देखिएगा। देखिए ये छोटी-छोटी टिप्स ही तो दे रहा हूं। कंसंट्रेशन लैक हो रहा है, 1 मिनट के लिए देख, आंखों में दर्द हो रहा है, 50 मिनट 10 मिनट का ये रेशो लेकर पढ़ाई कर। यही तो चीज सिखानी है दोस्तों, और क्या करना है। हम्म, बोलिए। हाँ जी, निहाल आरंभ बैच। हाँ आ, सर जी मेरा, मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था, मॉम डैड ने एक चांस दे दिया है 2024 के लिए, जी जान लगा दूंगा। जी जान के साथ साथ दिमाग लगा देना बहुत ज्यादा, ठीक है, बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है दोस्त। हाँ चलिए जी, और Ranjeesh sir, sorry Rajneesh Pal sir, syllabus कब तक कंप्लीट हो जाएगा? बेटा सिलेबस जो होएगा आपका, मैं फिर बोल देता हूं, मार्च मिड तक कंप्लीट होएगा। फिर कह देता हूं मार्च के मिड तक आपका सिलेबस पूरा का पूरा कंप्लीट होएगा। अब जरा सोच, 22 मई से स्टार्ट कर रहे हैं हम, क्या स्टार्ट कर रहे हैं? 22 मई से हमारा आरंभ बैच स्टार्ट हो रहा है जी, 22 मई, और अगली मई में एग्जाम होएगा, डन। यही लगभग 7, 5, 6, 10 मई के आसपास ही होएगा। डेफिनेटली अगले साल भी मई में इसी पहले हफ्ते के एंड में या पहले हफ्ते के स्टार्टिंग में एग्जाम हो जाएगा। यानी कुल मिलाकर कितने महीने तेरे पास? 12 महीने, एक साल। अब इस एक साल में, इस एक साल में, इस एक साल में मुझे कंप्लीट करने हैं अभी नहीं बोलूँगा बत्तीस के अड़तीस, एक बार नोटिफिकेशन आ जाए कितने कराने हैं। मेरी कोशिश रहेगी कि मैं अड़तीस चैप्टर कराऊं। जी हाँ, क्यों? क्योंकि कुछ कुछ चीजें जो होती है वो एक दूसरे से लिंक होती है। जैसे पाचन और अवशोषण अगर नहीं कराया तो उसकी कुछ चीजें हैं जो दूसरे चैप्टर से लिंक्ड है। पौधों में परिवहन नहीं कराया तो उसकी कुछ चीजें हैं जो ख-, जो आपके प-, प-, उच्च पादपों में प्रकाश संश्लेषण से संबंधित है। तो देखो मेरा तो मन है कि मैं आपको पूरा पूरा कराऊं, लेकिन मेरे मन से कुछ नहीं होएगा ना दोस्त। मन किस चीज का है? आपके सिलेक्शन का कराना है। अगर उसमें बत्तीस है तो बत्तीस चैप्टर कराए जाएँगे, हाँ अगर उसमें अड़तीस रहेंगे तो अड़तीस कराए जाएँगे। तो हम तो यही टारगेट लेकर चलेंगे कि जितना भी फुल सिलेबस का कोर्स होएगा वो मिड मार्च तक कंप्लीट कर दिया जाएगा। डन। और इसका पूरा आपको एक वो दे दिया जाएगा कि कितने कितने लेक्चर्स में आपके चैप्टर कंप्लीट होंगे। ठीक है, हाँ जी, हाँ जी, प्रमोद यदुवंशी, ये इसमें बेटा मैं तो अब देखो क्या कर सकता हूँ इसमें, ठीक है, इसमें यही है दोस्त। देखो एक और चीज है, क्या सर यूट्यूब से हो सकता है? बेटा यूट्यूब पर इतना कंटेंट है ना, इतना कंटेंट है, तुम एक बस चैप्टर का नाम डालो, तुम्हारे पास भर भर के कंटेंट है, भर भर के कंटेंट है। लेकिन इस कंटेंट को एक डिसिप्लिन के साथ में पढ़ने के लिए यही बोलूँगा कि एक तरीका होना चाहिए, एक तरीके से चीज को पढ़ा जाएगा। ठीक है, सपोज आपने एक चैप्टर उठा लिया, आपने एक चैप्टर उठा लिया, आपने पढ़ लिया। अब पढ़ने के बाद में आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, पढ़ने के बाद में आपको नोट्स चाहिए, पढ़ने के बाद में आपको टीचर की स्लाइड चाहिए, तो वो सारा का सारा आपको एक फुल एक डिसिप्लिन मैनर में किसमें मिलता है, एक बैच में मिलता है। यूट्यूब पे मिल सकता है, बिल्कुल मिल सकता है, मना नहीं करूँगा, बिल्कुल मना नहीं करूँगा। ठीक है दोस्त, मुस्कुरा के कहो, दिल लगा के कहो। <laughs> हम्म, चलिए, हाँ जी। सो फाइनली इस बैच के बारे में मैं लास्ट में बता देता हूँ बेटा, इस बैच में ये लाइव बैच रहेगा, total six days live classes रहेंगी, ठीक है। और जो बच्चे जानते हैं मेरे को पहले पढ़े हुए हैं, संडे को भी क्लास हो जाएगी, जब जरूरत होएगी संडे को भी क्लासेस होएँगी। टॉप बैच इसमें बनाया जाएगा, जो बच्चे अच्छी रैंक लेकर आएँगे टेस्ट में उनको इस बैच में डाला जाएगा और ज़्यादा मेहनत की जाएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि हर महीने, जी हाँ, हर महीने आपकी ये जो बैकलॉग सीरीज जो चलाई जाएगी, इसमें जो जो पढ़ाया जाएगा एक महीने के अंदर, जैसे आपने लास्ट में देखा था फिजिक्स वाले सर ने ग्यारह ग्यारह बारह बारह घंटे की क्लास ली थी, इस तरीके से उस तीस दिनों में जो जो पढ़ाया जाएगा उसको सारा रिवाइज करा दिया जाएगा, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करा दी जाएगी, थ्योरी को रिवाइज करा दिया जाएगा, ताकि वो जो बैकलॉग जो आपका हो रहा है ना, और मैं तो एक काम और करूँगा, तीस दिनों में जो जो स्लाइड पर लिखूँगा ना, वो जब बैकलॉग सीरीज में आखिरी महीने में होएगी, वो सारी की सारी स्लाइड्स लाकर आपको सारी की सारी चीजें रिवाइज करा दूँगा, ठीक है।
और परफॉर्मेंस चेकअप किया जाएगा दिन प्रतिदिन, कौन-कौन किस तरीके से पढ़ रहा है, ये सारी चीजें, सारी की सारी चीजें चेकआउट की जाएगी। बाकी प्रैक्टिस क्वेश्चंस तो मिलेंगे, डीपीपी आपको मिलेगी, प्रैक्टिस टेस्ट भी होएगा, होमवर्क भी होएगा, टीचर स्लाइड्स भी होएँगी, नोट्स भी होएँगे। और ये सारी की सारी चीजें जो हैं कौन पढ़ाने वाले हैं, मैं और योगेश सर आपको बायो पढ़ाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट केमिस्ट्री जो है आपको कामेश सर और विक्रम सर पढ़ाएँगे, शुभम पालीवाल सर और विपिन सर आपको फिजिक्स पढ़ाएँगे। अब ये सारी की सारी चीजें जो हैं बेटा ये होंगी 6999 में, ठीक है। और ये आपको यूज में लेना है कूपन कोड आरंभ, इस पर आप कॉल करके बात कर सकते हैं, ठीक है। ये थी दोस्त बात सीधी सी, ठीक है, और इसमें कोई दोहराए नहीं है कि मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती है। जो मेहनती होते हैं वो रोते नहीं हैं, वो सिर्फ काम करते हैं, वो सिर्फ मेहनत करना जानते हैं और कुछ नहीं करना जानते हैं। हम मेहनती हैं, हमें पता है, और जितनी मेहनत कर सकते उतनी करके दिखाएँगे, इस बार भी कर कर दिखाएँगे, आने वाले वर्षों में जितना हो सकता है उतनी मेहनत कर कर दिखाएँगे, ठीक है। ये जो स्लोप है ना हिंदी मीडियम का, इसको आगे बढ़ाना है, ये जो सिलेक्शन का रेट जो है इसको आगे बढ़ाना है, ठीक है। और कई बच्चों ने बोला सर वो कौन-कौन से बच्चे जो सिलेक्ट हुए हैं उनकी जल्दी आपके पास वीडियोस भी आ जाएँगे, ताकि आपको ये भी सुनिश्चित हो जाए कि हाँ भाई हमसे पढ़ने वाले बच्चे सेलेक्ट होते हैं, ठीक है। और जो जो लास्ट में रेगुलर आए थे वो क्वेश्चंस के लेवल देखकर, NEET 2023 का पेपर देखकर इतना तो समझ गए होंगे कि अगर ये टीचर मेहनती है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करा रहा है, हाँ ये कुछ कर सकता है हमारे साथ, हमारे लिए, ठीक है। इतना ही कहूँगा बेटा, बाकी समझदार हैं आप, अपने पेरेंट्स से बात करें और इस बैच में जितना जल्दी हो सकता है जुड़ जाइए, ताकि लास्ट में जब आप आए एक दो महीने के बाद में, फिर मेरे से ये ना कहिएगा कि सर हम लेट ज्वाइन हुए हैं, हम बाद में आए हैं और हमें बाद में पता लगा था। ट्राई करिएगा जितना जल्दी हो सकता है पहले ही दिन से, फर्स्ट डे से आप इस बैच में मेरे साथ जुड़ जाएँ, क्योंकि पहला चैप्टर किससे स्टार्ट करूँगा, उसी से जिससे जीवन की शुरुआत हुई है, है ना। तो आप में से कईयों ने यह भी पूछा कि पहले क्या पढ़ाएँगे, इलेवेंथ पढ़ाएँगे, ट्वेल्थ पढ़ाएँगे। पैटर्न आपको पता ही है, ऑर्डर आपको पता ही है कि पहले क्या पढ़ाया जाएगा। जीवन की शुरुआत जिससे होती है उसी से आपके इस आरंभ जो है एक प्रचंड बैच, इसकी शुरुआत होएगी, ये मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। सो आज के लिए thank you so much. आता रहूँगा, इस तरीके से बातें करते रहेंगे। क्या-क्या चीज जरूरी है ये अभी याद रख लेना। एक काम करिएगा, जो भी 2024 की तैयारी करने वाले हैं, आज ही जाकर, आज ही जाकर सबसे पहला काम ओएमआर की प्रिंट आउट निकाल लेना। जी हां, आज ही।
जो काम आखिरी में करना है वो क्यों आखिरी में करें, आज ही करना है। ओएमआर की प्रिंट आउट आज ही निकाल लेना, आज से ही तैयारी करना स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, चलिए जी, बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।